नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
सोहराय पर्व मनाने पैतृक गांव पहुंचे मुख्यमंत्री हेमंत। झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren सोहराय पर्व मनाने के लिए गुरुवार को अपने पैतृक गांव निमरा पहुंचे। बता दें, रामगढ़ जिले के गोला प्रखंड अंतर्गत स्थित इस गांव में सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम भी किए गए हैं। सुरक्षा की जिम्मेदारी एसपी प्रभात कुमार ने खुद ही संभाली है। मुख्यमंत्री Hemant Soren का पूरा परिवार पहले ही नेमरा गांव पहुंच चुका है। मौसम विज्ञान विभाग के वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया कि तूफान के प्रभाव में शुक्रवार को रांची समेत राज्य के उत्तरी और मध्य भाग में स्थित शहरों खूंटी, गुमला, लोहरदगा, रामगढ़, हजारीबाग, चतरा, पलामू, लातेहार, गढ़वा, बोकारो में कहीं कहीं बूंदाबांदी और हल्के से मध्य दर्ज की बारिश के आसार हैं। बता दें, मौसम पूर्वानुमान में अगले 24 घंटा के दौरान रांची समेत अन्य राज्यों में तापमान में कोई बड़ा बदलाव नहीं होगा। अस्सी लीडर स्कूल में अंग्रेजी माध्यम से होगी पढ़ाई। आदर्श विद्यालय योजना के तहत स्कूल ऑफ एक्सीलेंट के रूप में विकसित होने वाले स्कूलों को सीबीएसई से समानता दिलाई जाएगी। इसमें अंग्रेजी माध्यम से पढ़ाई होगी। बता दें, पहले चरण में बत्तीस तथा दूसरे चरण में अड़तालीस स्कूलों को केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड से संबद्धता दिलाई जाएगी। इस योजना पर चार सौ अट्ठासी करोड़ रुपए खर्च होंगे। इस योजना के तहत अगले चार वर्षों में प्रखंड एवं पंचायत स्तर पर चौवालीस सौ सोलह अन्य स्कूलों को आदर्श विद्यालय के रूप में विकसित करने की योजना है। मजदूर यूनियनों के बंद का राज्य में रहा व्यापक असर। केंद्र सरकार की विभिन्न नीतियों के खिलाफ ट्रेड यूनियनों की ओर से आहूत बंद का रांची सहित पूरे राज्य में व्यापक असर रहा। रांची के सभी दफ्तरों के बाहर यूनियनों के सदस्यों के द्वारा प्रदर्शन किया गया। रांची और आसपास के दफ्तरों में काम प्रभावित होने से करीब पाँच हजार करोड़ रुपए का कारोबार प्रभावित हुआ है। झारखंड की पहली आठ लेन सड़क का काम जल्द शुरू होगा। धनबाद में बन रहे राज्य के पहले आठ लेन रोड की बाधाएं खत्म हो गई है। बता दें, state highway authority of Jharkhand की अनुशंसा के आधार पर नगर विकास विभाग के संशोधित प्रस्ताव को मुख्यमंत्री ने स्वीकृति प्रदान कर दी है। इसके पूर्व 20 किलोमीटर लंबी इस सड़क को आठ लेन की जगह फोर लेन करने की अनुशंसा की गई थी। यह अनुशंसा धनबाद के उपायुक्त की रिपोर्ट के आधार पर की गई थी। इसमें बताया गया है कि ऐसा करने से सरकार के 45 करोड़ रुपए से अधिक बच जाएंगे। कक्षा एक से आठ तक का संशोधित पाठ्यक्रम जारी। झारखंड शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद ने कक्षा एक से आठ के लिए भी संशोधित पाठ्यक्रम जारी कर दिया है। बता दें, कोरोना वायरस के संक्रमण से बचाव को लेकर स्कूलों के बंद रहने के कारण प्रत्येक कक्षाओं के सिलेबस में चालीस फीसदी तक की कटौती करते हुए संशोधित पाठ्यक्रम जारी किया गया है। इससे पहले कक्षा नौ से बारह तक के लिए संशोधित पाठ्यक्रम जारी किया गया था। पाठ्यक्रम में यह कटौती सिर्फ इस वर्ष के लिए ही की गई है।
बिना मास्क पहने निकले 330 लोगों का चालान एक लाख पैंसठ हजार रुपया तक कटा। बिना मास्क और हेलमेट के वाहन चलाने वालों के खिलाफ गुरुवार को ट्रैफिक पुलिस ने अभियान चलाया। नियमों का उल्लंघन करने वालों के खिलाफ चालान काटा गया और जुर्माना वसूला गया। बता दें, बिना मास्क के 330 लोगों को पकड़ा गया और इसमें जुर्माना एक लाख पैंसठ हजार रुपये तक वसूला गया है। वहीं बिना हेलमेट के वाहन चलाने वाले 128 लोगों का चालान काटते हुए एक लाख अट्ठाईस हजार रुपये वसूले गए हैं। आदिवासी सरना धर्म कोड विधेयक पारित होने पर जुलूस निकाला। झारखंड विधानसभा के विशेष सत्र में पिछले दिन आदिवासी सरना धर्म कोड विधेयक पारित होने पर गुरुवार को जुलूस निकाला गया। झारखंड मुक्ति मोर्चा रांची जिला कमेटी की ओर से कचहरी रोड में रांची विवि परिसर से निकले जुलूस में बड़ी संख्या में लोग सम्मिलित हुए। बता दें, पारंपरिक वाद्य यंत्रों के साथ खुशी मनाते हुए लोग मेन रोड से एल्बर्ट एका चौक पहुंचे। सीसीएल अप्रेंटिस संघ अस्थायीकरण की मांग। सीसीएल अप्रेंटिस संघ की ओर से नियमितीकरण की मांग को लेकर धरना प्रदर्शन गुरुवार को भी जारी रहा। बता दें, सीसीएल मुख्यालय के बाहर राजभवन गेट के समक्ष प्रशिक्षित युवा सीसीएल प्रबंधन से अस्थायीकरण की मांग को लेकर धरना पर चार दिन से बैठे हुए हैं। संघ के अध्यक्ष राजकिशोर सिंह और सचिव सुरेंद्र यादव ने कहा कि प्रधानमंत्री के आत्मनिर्भर भारत के सपने में हमारी भागीदारी को सुनिश्चित किया जाना चाहिए। वर्षों से सीसीएल में तकनीकी पदों पर कोई भर्ती नहीं हुई है। पुलिसकर्मी पीपीई किट पहनकर अपराधियों से करेंगे पूछताछ। महामारी कोरोना के बढ़ते संक्रमण से पुलिसकर्मियों को बचाने के लिए रांची पुलिस ने एक्शन प्लान तैयार किया है। इस प्लान के तहत अब गिरफ्तार अपराधियों को पीपीई किट पहनकर पूछताछ करने की तैयारी की जा रही है। साथ ही पूछताछ करने वाले पुलिसकर्मियों को मास्क और ग्लव्स दिया जाएगा। इससे पूछताछ करने वाले पुलिसकर्मी संक्रमित होने से बचेंगे। इसके लिए रांची पुलिस की ओर से सभी थाने को पीपीई किट उपलब्ध कराया जाएगा। झारखंड में 230 नए संक्रमितों की पुष्टि हुई है। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या एक लाख आठ हजार तीन सौ अट्ठासी है, जबकि एक लाख पाँच हजार दो सौ अंठावन लोग स्वस्थ हुए और नौ सौ इकसठ की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या तिरानवे लाख नौ हजार आठ सौ इकतालीस है, जबकि सतासी लाख सत्रह हजार छः सौ सैंतीस लोग स्वस्थ हुए और एक लाख पैंतीस हजार सात सौ बावन की मृत्यु हो गई। भारत में तैंतालीस हजार एक सौ चौवालीस नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस चार लाख चौवन हजार तीन सौ बाईस है। वहीं झारखंड में एक्टिव केस इक्कीस सौ उनहत्तर है। बीएड में नामांकन के लिए इक्कीस दिसंबर को जारी होगी सूची। राज्य के बीएड संस्थानों में दाखिला के लिए इक्कीस दिसंबर को अंतिम मेधा सूची जारी होगी। इससे पहले चौदह दिसंबर को औपबंधिक मेधा सूची जारी की जाएगी, जिस पर पंद्रह दिसंबर से अठारह दिसंबर के बीच लोगों से आपत्ति आमंत्रित की जाएगी। झारखंड संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद ने इस संबंध में कार्यक्रम जारी कर दिया है। बता दें, कोरोना के कारण इस साल बीएड में बीस बाईस सत्र के लिए नामांकन प्रवेश परीक्षा की बजाय स्नातक के अंकों के आधार पर लिया जाना है।
सीबीएसई ने जारी किया दसवीं और बारहवीं परीक्षा की मार्किंग स्कीम। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सीबीएसई की कक्षा दसवीं और बारहवीं की बोर्ड परीक्षाओं को 2021 में आयोजित करने के निर्णय पर बढ़ती अटकों के बीच सीबीएसई कक्षा दसवीं बोर्ड परीक्षा 2021 के लिए मार्किंग स्कीम और मॉडल पेपर जारी कर दिया है। सभी स्टूडेंट जो इस वर्ष 2021 में दसवीं बारहवीं परीक्षा देना चाहते हैं, वे सीबीएसई बोर्ड द्वारा जारी मॉडल पेपर और मार्किंग स्कीम की जानकारी के लिए ऑफिशियल वेबसाइट पर चेक कर सकते हैं। धनबाद से पचास हजार रिश्वत लेते प्रशिक्षु दरोगा गिरफ्तार। झारखंड के धनबाद जिला में एक प्रशिक्षु दरोगा को पचास हजार रुपये रिश्वत लेते हुए गिरफ्तार किया गया है। प्रशिक्षु दरोगा जिला के गोविंदपुर थाना में तैनात था। बताया जा रहा है कि एक मामले में अभियुक्तों को बचाने के लिए पचास हजार रुपये रिश्वत ले रहा था, जिसे धनबाद की एंटी करप्शन ब्यूरो की टीम ने उसे गुरुवार को रंगे हाथ गिरफ्तार कर लिया है। सिमडेगा, चतरा और खूंटी को रेल नेटवर्क से जोड़ने की तैयारी। झारखंड के तीन जिला सिमडेगा, चतरा और खूंटी को रेल नेटवर्क से जोड़ने की तैयारी चल रही है। मुख्यमंत्री hemant Soren ने झारखंड राज्य में भविष्य में रेल परियोजना के निर्माण और उन पर होने वाले खर्च पर सुझाव देने के लिए विकास आयुक्त की अध्यक्षता में बनी समिति की ओर से मिले प्रतिवेदन को मंजूरी दे दी है। समिति ने सलाह दी है कि अति महत्वपूर्ण रेल परियोजनाओं के निर्माण पर आने वाला खर्च केंद्र और राज्य सरकार पचास पचास फीसदी वहन करेगी। मैट्रिक इंटर बोर्ड परीक्षा के रजिस्ट्रेशन दो दिसंबर तक। जैक ने मैट्रिक और इंटर बोर्ड की परीक्षा सत्र 2020-22 के लिए छात्रों को 2 दिसंबर तक ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करने का समय दिया है। रजिस्ट्रेशन नौवीं और ग्यारहवीं कक्षा के छात्र छात्राओं का होगा। इसके बाद ही उन्हें बोर्ड परीक्षा के लिए रजिस्ट्रेशन संख्या मिलेगी, जिसके आधार पर दसवीं और बारहवीं बोर्ड परीक्षा के लिए वे आवेदन कर सकेंगे। बता दें, बोर्ड परीक्षा 2020 में आयोजित की जानी है, जिसमें करीब सात लाख बच्चों के परीक्षा में बैठने की उम्मीद जताई जा रही है। सभी मतदान केंद्रों में 28 व 29 नवंबर को लगेगा कैंप। रांची जिला के सभी मतदान केंद्रों में 28 और 29 नवंबर तथा 5 और 6 दिसंबर को विशेष अभियान चलाकर मतदाता सूची में नाम जोड़ा जाएगा। विशेष कैंप के दौरान सभी बूथों पर बीएलओ उपस्थित रहेंगे। उपायुक्त छवि रंजन ने इस संबंध में सभी निर्वाचन निबंधन पदाधिकारियों को आवश्यक दिशा निर्देश दिए हैं। गिरिडीह के खलिहान में आग लगने से दो बच्चों की मौत। गिरिडीह जिला के जमुआ थाना क्षेत्र के नौडीहा ओपी के रुखियार गाँव में बुधवार की देर शाम दर्दनाक घटना में दो मासूम बच्चों की मौत जलने से हो गई है। बता दें, आग में जलकर मरने से हुए दोनों बच्चों की पहचान प्रीतम यादव की पाँच वर्षीय बेटी सुदामा कुमारी और कैलाश यादव के चार वर्षीय बेटे सूरज कुमार के रूप में किया गया है।
रांची के पर्यटन केंद्रों को खूबसूरत बनाने की कवायद शुरू। स्मार्ट सिटी रांची के कई स्थलों को पर्यटन केंद्र के रूप में विकसित किया जाएगा। इसमें ऐतिहासिक महत्व वाले स्थल, प्राचीन धार्मिक स्थल और धरोहर सम्मिलित हैं। इसके अलावा कुछ नए केंद्र भी स्थापित किए जाएंगे। इस पर रांची जिला प्रशासन ने काम करना शुरू कर दिया। जेल में फोन इस्तेमाल करने पर लालू के खिलाफ जनहित याचिका। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के खिलाफ जेल में रहते मोबाइल से बात कर उन पर सरकार गिराने का प्रयास करने का आरोप लगाते हुए भाजपा ने जनहित याचिका दायर की है। भाजपा नेता अनुरंजन अशोक की ओर से दाखिल जनहित याचिका में कहा गया है कि लालू प्रसाद जेल में रहते मोबाइल फोन का इस्तेमाल कर सरकार को अस्थिर करने का प्रयास कर रहे हैं। यह जेल मैनुअल का उल्लंघन है। भ्रष्टाचार में डूबे मांडू बीडीओ को नहीं बख्शा जाएगा मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री hemant Soren ने रामगढ़ जिला के मांडू प्रखंड विकास पदाधिकारी के भ्रष्टाचार की कहानी भी सुनी है। उन्होंने इस मुद्दे पर कहा है कि झारखंड का हर एक आदमी सरकार पर भरोसा करता है। कोई अधिकारी भ्रष्टाचार में डूबा है और वह योजनाओं में कमीशन खा रहा है तो उसे बख्शा नहीं जाएगा। उन्होंने कहा है कि प्रखंड विकास पदाधिकारी ही नहीं, आपित कोई दूसरे पदाधिकारी भी होंगे तो उन्हें बख्शा नहीं जाएगा। छह बार प्लाज्मा दान करने वाले को उपायुक्त रांची ने किया सम्मानित। रांची के उपायुक्त छवि रंजन ने गुरुवार को प्लाज्मा दाता क्लिनिक जोसेफ को प्रशस्ति पत्र एवं प्रतीक चिन्ह देकर सार्वजनिक रूप से सम्मानित किया। एक निजी अस्पताल में कार्यरत क्लिनिक रिम्स स्थित ब्लड बैंक में अब तक छह बार प्लाज्मा दान कर चुके हैं। उपायुक्त ने कहा कि कोरोना को मात देने के बाद प्लाज्मा दान को आगे आने वाले लोग समाज में दूसरों के लिए प्रेरणा स्रोत हैं। धन्यवाद।